राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ gobhi ka Achar की एक आसान सी रेसिपी। gobhi ka Achar को एक ऐसे तरीके से बनाएँगे जिससे आपका Achar सालों साल तक भी ख़राब ना हो और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगे। लेकिन हाँ, तरीका कुछ आसान सा भी हो। तो चलिए इस गोभी के स्वादिष्ट Achar को बनाना शुरू कर देते हैं। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है और वीडियो देखने से पहले मन कर रहा होगा कि फटाफट से रेसिपी को देख के हम भी gobhi ka Achar बनाएंगे। ऊपर से मुझे बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे थे कि दीदी gobhi ka Achar की रेसिपी शेयर कीजिए। तो आए दिन मेरे घर में किसी ना किसी चीज़ का Achar बन ही रहा है, कुछ आप बोल देते हो और कुछ घर वाले बोल देते हैं। आज हम गए थे मार्केट और मार्केट से आती दफ़ा में कई सारे Achar की चीज़ें लेके आई थी, मतलब जैसे मिर्च वगैरह है, गोभी वगैरह है, नींबू वगैरह, अदरक वगैरह। तो इन सभी चीज़ों का Achar मैं धीरे धीरे करके आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आज मैं बिल्कुल प्योर gobhi ka Achar बना रही हूँ। और आते वक्त हमें दिखे ये गोभी के फूल, मतलब एक ठेली में बहुत ही अच्छे वाइट वाइट कलर के फूल थे, जबकि अभी तक अच्छे फूल या अच्छी गोभी मार्केट में आई नहीं है। अब जब मौका मिल गया था तो ले ली। वैसे तो काफ़ी महंगी हैं अभी, हमारे यहाँ पर पचास से साठ रुपये किलो हैं, तो अभी काफ़ी महंगी हैं। तो लगभग यहाँ पर मैंने लिए है ये डेढ़ किलो के जितनी गोभी, और गोभी बिल्कुल बढ़िया फ्रेश थी, आप देख ही रहे हैं। और सबसे पहले हमें इसकी जो ये डंडिया है इसको निकाल के साइड में कर देना है, क्योंकि इनका इसमें कोई काम है नहीं खास। तो पहले ये सारे पत्ते वगैरह निकाल देते हैं और इनको निकालते निकालते ये भी पता चल जाएगा कि गोभी के अंदर कोई कीड़ा तो नहीं है, गोभी अंदर से कहीं ख़राब तो नहीं है। वैसे मैं छांट के लेके आई थी, उसके पास सारी सारी गोभी मतलब बहुत ही बढ़िया थी। तो जैसे मैंने यहाँ पर पत्ते तो निकाल दिए हैं साइड में काट के, उसके बाद इस तरीके से एक एक करके मैं गोभी के फूल निकालती जा रही हूँ। तो जो बारीक फूल होंगे उसको हम ऐसे ही डाल लेंगे और जो मोटे फूल होंगे बाद में जैसे बच जाते हैं तो उनको चाकू से काट के इवनली साइज में बना लेंगे। उसके बाद बारी आती है ये जो डंठल होती है, तो जो ऊपर ऊपर की डंठल होती है आप इसको भी Achar में डाल सकते हो अगर आप चाहे, ठीक है ना। तो इसको पहले हमें छील लेना है और फिर इसको इस तरीके से कट कर लेना है। तो इनको हम सब्जी में भी डाल लेते हैं, मैं हम तो डाल लेते हैं, आपको मुझे पता नहीं है। इन सारी गोभी को डाल लेते हैं एक बाउल में और इनको चलते पानी में ज़रा अच्छे से धो के लेके आते हैं। गोभी में एक जो है मतलब क्या बोलते हैं ना, बारिश करने वाला एक तत्व होता है जो कि नुकसान दे जाता है। तो सबसे पहले तो चलिए हम गोभी को धो लेते हैं चलते पानी में। तो मुझे यहाँ पे चार से पाँच बार गोभी को अच्छे अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा खेतों में दवाइयाँ की जाती है पलेज की चीज़ों में, यानी कि साग सब्जियों में। तो साग सब्जियों को अच्छे से ना हमेशा धो लेना चाहिए, चाहे आप खाना बना रहे हो या फिर आप Achar वगैरह बना रहे हैं।
गैस ऑन कर दी है मैंने, यहाँ पे रख दिया है एक भगोना बड़ा सा और इसमें डाल लेते हैं ज़रा ज़्यादा सा पानी। तो पानी को हमें बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। उससे पहले हम यहाँ पर डाल देते हैं इसमें नमक। अभी गोभी की अच्छे से धुलाई नहीं हुई है और ये जो मैं प्रोसेस कर रही हूँ, ये प्रोसेस करने से हमारा अचार अच्छा बनता है, जल्दी से तैयार भी हो जाता है और गोभी की एक तरीके से अच्छे से धुलाई भी हो जाती है। तो ये टोटल प्रोसेस gobhi ka Achar को टेस्टी और लॉन्ग टाइम चलने वाला बनाएगा। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया था और एक टेबल स्पून के जितना मैंने यहाँ पर वाइट वाला विनेगर यानी कि सिरका डाल दिया था। तो ये सभी चीज़ें जब हम यहाँ पे डाल देते हैं तो हमें इसमें एक उबाल आने का इंतज़ार करना है, हल्का सा इसको चला देना है बीच में ही। तो देखिए जो पानी है इस तरीके से उबलने लगा है कि बबल के रूप में ऊपर को उठता नज़र आ रहा है। भगोना बहुत ज़्यादा बड़ा है ना, तो आपको झाग नज़र नहीं आएंगे। तो जब यहाँ पर बहुत अच्छे से उबाला आने लगे यानी कि खद्दा सा लगने लगे, हमारी भाषा में बोला जाए, तो यहाँ पर हम गोभी को डाल देते हैं और गैस को एकदम ऑफ कर देंगे, क्योंकि हमें गोभी को पकाना नहीं है, केवल यहाँ पर एक तरीके से गोभी की धुलाई करनी है और दूसरा बस ये हल्का सा ही सॉफ्ट हो सके, बस इतना। तो जैसे हम इसको एकदम उबलते पानी में डालेंगे, गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और साथ ही साथ ही इसको निकाल लेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर गोभी का कलर देखिए, मतलब एकदम ना सुनहरे कलर का दिख रहा है। मेरे कैमरे में तो इतना अच्छा दिखाई भी नहीं दे रहा है जितना वास्तव में बहुत ही प्यारा, बहुत ही ज़्यादा सुंदर सा लग रहा था। अब हम ले लेते हैं कोई भी अपना किचन टॉवल वगैरह या कॉटन का कोई कपड़ा वगैरह आप ले ले, साफ सुथरा एकदम, मतलब वो गीला नहीं होना चाहिए, गंदा नहीं होना चाहिए, आटे वाटे के हाथ तो बिल्कुल भी लगे हुए होने ही नहीं चाहिए। और इनको छोड़ देते हैं फैला के करीब दो घंटे के लिए। तो हमें क्या करना है, चाहे तो आप इसको दो घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ दें या फिर आधा घंटे के लिए फ़ैन की हवा में छोड़ दें या दस से पंद्रह मिनट के लिए धूप में छोड़ दें, अगर धूप का प्रबंध है आपके पास। मैंने इसको दो ढाई घंटे के लिए ऐसे नॉर्मल टेम्परेचर में छोड़ दिया था। तो मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया वापस से। यहाँ पर दो चम्मच के जितना नमक और करीब यहाँ पर एक टेबल स्पून के जितना मैंने सिरका डाल दिया है। तो ये प्रोसेस कर रही हूँ मैं मैरिनेट करने वाला यानी कि चराने वाला। तो अब जैसे हमने यहाँ पे नमक डाला है और सिरका डाला है, हमें इसको छोड़ देना है कम से कम पंद्रह से सोलह घंटे के लिए। और पंद्रह से सोलह घंटे के बाद हम इसको चेक करते हैं। तो देखिए मैंने इसको रात में चरा दिया था और अब सुबह का टाइम हो रहा है, करीब दस बज रहे हैं और जो हमारी गोभी अच्छे से तैयार है। मैंने यहाँ पर हरी मिर्च का अचार बनाया था, ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था और बहुत ही ज़्यादा चटाकेदार बना था। अगर आप इस अचार की रेसिपी चाहते हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो, मैं आपको लिंक दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं छूटा है क्योंकि हमने इसको उबलते हुए पानी में डाल दिया था, तो उसी की वजह से गोभी का यहाँ पर ज़्यादा मॉइस्चर नहीं छूटा है, बहुत ही हल्का सा मॉइस्चर निकला है।
अब बारी आती है इसको सुखाने की। तो वैसे सभी तरीके के अचार वैसे बनाए जाते हैं, लेकिन जो gobhi ka Achar होता है उसको दो चार घंटे की धूप ज़रूर से लगानी चाहिए, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, आ, कोई भी साफ़ सूती कपड़ा ले लेना है और गोभी यहाँ पर डाल देनी है और इसको कम से कम हमें तीन से चार घंटे की धूप लगा लेनी है। मीडियम सी धूप निकल रही है तो आप तो तीन से चार घंटे की धूप लगा लें, नहीं तो जैसे आप मीठी मीठी धूप निकलती है पूरा दिन के लिए इसको धूप में पड़ा रहने दें। चलिए एक मसाला तैयार करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर सरसों की दाल बना के तैयार करेंगे। ये जो मैं अचार का मसाला बना रही हूँ, इससे आप किसी भी तरीके का अचार बना सकते हैं, कोई सा भी, इवनली कोई भी आप अचार बना रहे हो, आम का हो, मूली का हो, गाजर का हो, किसी भी चीज़ का हो, सब अचार में ये मसाला पड़ जाता है। तो यहाँ पर ही मैंने करीब दो कप के जितनी जो है सरसों की दाल बना ली है। बस इसको थोड़ा सा ही रुक रुक के चलाएंगे और यहाँ पर दरदरी सी सरसों को कूट के तैयार कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि मुझे और भी बहुत सारे अचार बनाने हैं। बार बार मिक्सी चलानी पड़ती है, कभी लाइट हाथों नहीं लगती है, कभी मुझे टाइम कम होता है। तो इस तरीके का आप अचार का मसाला बना के रख लीजिए और जब भी मन करे अचार बनाने का फटाफट से मसाले को उठाइए और बस इसको अचार में डाल लीजिए। उसके बाद यहाँ पर हम डाल लेते हैं करीब दो कप के जितना साबुत धनिया। और साबुत धनिया डालने के बाद हम यहाँ पर डालेंगे एक कप के जितना सौंफ। तो क्वांटिटी आप डबल, मतलब जिस तरीके से मैं बता रही हूँ, आप किसी और बर्तन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, टेबल स्पून का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उसके बाद जितनी मैंने सौंफ डाली है उतनी मैंने राई डाल दी है और इसमें एक चम्मच की जितनी मैंने अजवाइन डाल दी है। और बस हमें क्या करना है, इसको बंद करके और इसको भी थोड़ा दरदरा सा ही कूट के तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, थोड़ा सा दरदरा सा ही कूट के तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा ये एक अचार का मसाला पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। अब चलते हैं अपनी गोभी की तरफ। तो मैंने इसको बाहर ही छत पे बालकोनी जहाँ पे हमारी होती है, यहाँ पर हल्की हल्की सी धूप आती रहती है। जगह तो कम थी बट अचार भी कम ही था, तो मैंने यहीं पे डाल दिया था और पूरा दिन के लिए इसको पड़ा रहने दिया है। करीबी पाँच छः घंटे के लिए यहाँ पे रहा था। तो चलिए अब अचार बना लेते हैं और थोड़ा सा मोहल्ले में भी ताक झाँक कर लेते हैं। मुझे दरवाजे से बाहर निकले भी कितने कितने दिन हो जाते हैं, मतलब घर से बाहर भी मैं नहीं निकल पाती हूँ, बस यहीं से देख लेती हूँ अड़ोस पड़ोस में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, बस और कुछ भी नहीं है। तो चलिए अब मैंने पूरी तैयारी कर दी है अचार बनाने की। यहाँ पर मैंने ले लिया है सरसों का तेल और सरसों का तेल हमें कुछ इतना लेना है कि जो हमारा अचार है वो बहुत ही अच्छे से डूब जाए। तो नॉर्मली मैं यहाँ पर डेढ़ किलो गोभी ले रही हूँ, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर ये ले लिया है करीब सौ से डेढ़ सौ ग्राम के जितना तेल। इसमें एक चम्मच मेथी डाली है और थोड़ी सी कलौंजी डाल दी है, साथ में एक चम्मच के जितना हम हींग भी डाल देते हैं। कोई भी अचार बना रहे हो हींग ज़रूर से डाला करें, कोई भी अचार बना रहे हो उसमें हमेशा सरसों का तेल ही डाला करें, फिर आप बताना कि आपका अचार कैसा बनता है।
उसके बाद यहाँ पर जितनी आपकी इच्छा हो इतना ये बनाया हुआ मसाला डाल देते हैं और जो हमने ये सरसों की दाल बना के रखी थी इसमें से भी थोड़ी थोड़ी करके डाल देते हैं। कोई बात नहीं है, मसाले थोड़े से कम ज़्यादा हो जाएंगे, कोई टेंशन नहीं है। कम भी रख सकते हो, ज़्यादा भी रख सकते हो, कम ही लगे तो बाद में भी डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच के जितना हल्दी डाली है, एक बढ़िया सा चम्मच भर के नमक डाला है। तीखा बनाने के लिए तीखे वाला लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अचार में अच्छा कलर देने के लिए एक चम्मच के जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और इनको अच्छा मतलब मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं आपको बता दूं, जैसे मैंने यहाँ पर मसाले डालने शुरू किए थे, मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया था। फ्लेम को हमें ऑन करके नहीं रखना है। तेल का टेम्परेचर धीरे धीरे करके ठंडा होता चला जाना चाहिए जैसे जैसे हम यहाँ पर सामान को ऐड करेंगे। तो मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर यह तैयार की हुई गोभी डाल ली है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, गैस के ऊपर से आप इस कढ़ाई को उतार भी सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं उतारी क्योंकि यहाँ पर कैमरा लगा हुआ था, आलस कर गई थी मैं कैमरा दोबारा से लगाने का। और ये जो अचार का पानी बचा हुआ था ना, सुबह मैंने आपको दिखाया था, तो वो यहाँ पे हम डाल देते हैं। अगर आपके पास बाई चांस से पानी नहीं बच रहा है तो एक टेबल स्पून के जितना आप यहाँ पर विनेगर डाल दीजिए, या फिर एक टेबल स्पून के जितना आप यहाँ पर नींबू का रस निकाल के डाल दीजिए, या फिर यहाँ पर आप इसमें चार से पाँच नींबू को काट कट करके डाल दीजिए। तो कहने का मतलब ये है, अचार में खटास का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए, मैंने पानी थोड़ा सा बचा हुआ था वो कुछ वो डाल दिया है और यहाँ पर एक टेबल स्पून के जितना मैं जो है विनेगर भी डाल देती हूँ। ये वाइट वाला विनेगर है, नॉर्मली मार्केट में मिल जाता है, कहीं से भी आप किराना की शॉप पे से ले सकते हो। और ये डालने के बाद बस इसको हम कर देते हैं मिक्स। तो ये हमारा अचार लगभग में बनके तैयार हो चुका है, बट अब ये खाने के लिए तैयार नहीं हुआ है। इसको खाने के लिए तैयार होने के लिए लग जाएंगे तीन से चार दिन। इसको अच्छे से मिला देते हैं और मिलाने के बाद हमें इसको छोड़ना है दो से चार दिन के लिए। उसके बाद ही हम इसमें जो भी कुछ करना होगा कर लेंगे। तो चलिए, जैसे कि अचार तैयार है, इसको हम कवर कर देते हैं और अब मैं आपको दिखाती हूँ इसको कल। तो देखिए, ये अगला दिन हो चुका है। जैसे मैंने कल ये अचार बनाया था शाम के टाइम में और अब सुबह का टाइम हो रहा है। तो अचार ने हमारा इतना मॉइस्चर छोड़ दिया है कि धीरे धीरे ये गीला होना शुरू हो गया है। शाम में आप देख रहे थे काफ़ी सूखा सूखा था। मैंने यहाँ पर ज़्यादा तेल का इस्तेमाल ना करके इसको थोड़ा सा रेस्ट दिया है। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, अचार को धूप में रख देते हैं बना के और चार पाँच दिन की धूप दिखाते रहते हैं। इसको बार बार धूप ना दिखानी पड़े, इसी वजह से मैंने तेल के टेम्परेचर को थोड़ा सा गर्म रखा था। अगर आप थोड़ा सा तेल गर्म करके अचार में या आ, मतलब जो भी आप जिस चीज़ की रेसिपी बना रहे हो जिसको धूप दिखाने का काम है, तो वहाँ पर अगर आप तेल के टेम्परेचर को थोड़ा सा गर्म करके डाल देते हो तब आपको धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। धूप दिखाते हैं मॉइस्चर बनता है, गर्माहट आता है, जिसकी वजह से चीज़ें हमारी गलती है। तो सेम काम हमारे यहाँ पर सरसों का तेल भी करेगा। और कोई भी आप अचार बनाएं हमेशा सरसों के तेल का इस्तेमाल करें, ठीक है ना, किसी और तेल का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जो सरसों का तेल होता है उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं।
पुराने ज़माने से दादी नानी भी इसी तेल का इस्तेमाल करती थी। मैं तो अपने घर में खाने में भी यही तेल इस्तेमाल करती हूँ। कभी कभी घर में घी नहीं होता है तभी मैं तेल के पराठे वगैरह बना लेती हूँ, अचार बनाती हूँ। मैंने सरसों के तेल के अलावा आज तक किसी भी और ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है। तो कहने का मतलब ये है, सरसों के तेल में बनाया गया अचार एकदम बेस्ट होता है, खुशबू अच्छी आती है, टेस्ट बढ़ जाता है और जो अचार होता है उसकी जो सेल्फ लाइफ होती है ना वो बढ़ जाती है ऑटोमेटिकली। अब बारी आती है इसको स्टोर करने की। तो आप जब भी अपने अचार को स्टोर कर रहे हैं तो कोई भी कांच वगैरह का कंटेनर ले ले और वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, मतलब आपका डब्बा भी गीला नहीं होना चाहिए और बाद में भी जब तक आपके पास अचार है उसमें गीले हाथ नहीं जाने चाहिए, आटे के हाथ नहीं जाने चाहिए, गंदे हाथ नहीं जाने चाहिए। मतलब अचार को थोड़ा ना सेफ्टी से रखना होता है। मुझे कुछ कमेंट्स आते हैं कि दीदी हमारा अचार ख़राब हो गया है, हो सकता है कोई ना कोई लापरवाही ज़रूर से हुई होगी। आने वाले टाइम में मैं अपने सारे अचार का कॉम्बो आपको दिखाने जा रही हूँ। मेरे पास मूली के अचार को एक से डेढ़ डेढ़ साल तक भी हो गया है। मेरा नॉर्मली जो आम का अचार है वो दो से तीन साल का मेरे घर में हो चुका है। मूली का अचार बहुत ही कम तेल में बनाया था पिछली सर्दियों में, अभी तक भी मेरे पास रखा हुआ है। आ, जो है नींबू का अचार बनाया था वो भी मेरे पास अभी तक रखा हुआ है। और जो है गाजर का मिक्स अचार था, और भी पता नहीं कितने तरीके के अचार है जो कि मेरे पास आज भी सेफ है, साल साल भर पुराने। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए अचार के साथ।